मायवती का बड़ा बयान भाजपा सरकार में बड़ी गरीबी बिरोजगार सपा सुप्रीमो मायवती ने मंगलवार को कहा कि केंद्र में भाजपा सरकार आने के बाद से देश में गरीबी और बिरोजगारी बड़ी है मायवती ने फरुकाबाद सीट के सपा बसपा गटपंदन प्रत्याक्षी मनोज अगरवाल के समर्थन में चुनावी सवागा समोधन करते हुए कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार ने बिना तैयारी के नोट बंदी वाजस्ती लागू किया जिससे बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए और भी देश के अंदर अफ़ा तफ़ी का माहल बन गया जिससे देश में गरीबी बेरोजगारी बढ़ गई और देश को अर्थ मुझस्ता पर काफी बुरा प्रभाव पड़ा उन् wyne कि कांग्रेश सरकार के समय में बफोर्स था और अब भाजपा किसानों की छय हजार रुपे दे रही है क्या इससे किसान की गरीबी दूर होगी कांग्रेस पर हमला बोलते हुए मैयवती ने कहा कि जब से देश में अंग्रेज गए हैं तभी से कांग्रेस देश पर राच कर रही है कांग्रेस अगर अच्छा काम किया होता तो हमें बहुजन समाज पार्टी नहीं बनानी पड़ती आज जो बहुजन समाज पार्टी की गठपंदन है उससे भी BJP कॉंगरेस को दोनों को परेशानिया हो रही है कि गठपंदन क्या हुआ है लेकिन गठपंदन को इन दोनों का असर नहीं पढ़ रहा है और मच्बूत होके गठपंदन निकल के आ रहा है और लोगों का समर्थन इतना प्यार मिल रहा है बहुजन समाज और सपा बसपा को धेड़ सारा प्यार गटपंदन के अंदर मिल रहा है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटब बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले